दोस्तों Google एकाउंट कैसे बनाएं आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे Google एकाउंट बनाना पसंद आएगा तो लाइक करेगा आपका नया फोन है या नया Google एकाउंट बनाना चाहते हैं तो अन तक देखने के बाद आप बना पाएंगे इस प्रकार से आपका मोबाइल ह आपके जरूर होगा आपको सीम्पली सेटिंग पे क्लिक करना है वीडियो को इस टेप बाइस टेप देखना भगाना नहीं है आप सटेप बाइस टेप Google एकाउंट बना पाएंगे अपने फोन में यहां पे स्क्रोल करना है आपका कोई भी फोन होगा किसी भी कंपनी का उस उसमें एक options होगा user and account का बिल्कुल user and account का options होगा उसपे click कर देना है उसपे click करने के बाद इस प्रकार से आपको interface दिखाए देगा यहाँ पे बहुत सारे options मिलेंगे लेकिन आपको add account पे click करना होगा Aid account पे click करने के बाद दोस्तों इस प्रकार से interface आएगा अब इसमें आपको यह absence मिलता है Facebook के नीचे Google का आपको Google पे click कर देना है क्योंकि मुझे बनाना है Google account अब आपका data आन होना चाहिए इस प्रकार से आएगा आपके जो भी phone में password लगा होगा वो password मांगेगा password इंटर करने के बाद इस प्रकार से checking info का absence लेगा अब आपका इस प्रकार से absence आएगा जाएगा कि with your Google account यानि मुझे बनाना है Google account तो यहाँ पे करना क्या है आपको simply create account पे click कर देना है create account पे click करने के बाद इसमें दो absence मिलेंगे आपको उपर वाले पे myself पे click करना है इस पे click करने के बाद आपको first name last name को डालना है और नीचे next का absence मिलता है आप कुछ भी डाल सकते हैं मैं example के लिए ABCD डालता हूँ आपका जो भी नाम होगा आप डाल सकते हैं तो मैं ABCD कुमार डाल दिया और example के लिए next पे click करता हूँ next पे click करने के बाद यहाँ पे उपर आपको data worth चूच करने के लिए मांगता है आपका जो भी data worth होगा आप enter कर दिजेगा मैं example के लिए क्यों ले रहा हूँ यहाँ पे नीचे gender आप male है या female है आप डाल सकते हैं डालने के बाद यहाँ फिर से आपको next का absence मिलता है next पे click करने के बाद यहाँ से आपको create gmail account का absence मिलता है suppose that मैं आपको समझाता हूँ ABCD example के लिए ठीक है चार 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 या आगे कुछ लगा सकते हैं जो आपके पसंद होगा और next पे click करेंगे यदि यह सही रहेगा तो ले लेगा वरना आपको फिर से कुछ try करना है क्योंकि इस पे बहुत सारे account बने रहते हैं जो same रहता है नहीं ले पाता है यह मेरा ले लिया उसके बाद यहाँ पे password strong password create करने के लिए बोल रहा है suppose that मैं example बता देता हूँ ABCD यानि आपका जो भी नाम होगा add the rate 123 या कुछ भी आप कर सकते हैं strong password या अपना phone number भी आप लिख सकते हैं उसके बाद next पे click करना है next पे click करने के बाद add for number करकर इस प्रकार से आता है scroll करना है scroll करने के बाद नीचे yes I am mean का absence आता है click करने के बाद यहाँ पे example के रूप में देख सकते हैं यह email id बता रहा है और आपको next पे click करना है एक यवल example के लिए बना जाया रहा है यहाँ पे फिर से इस प्रकार से आपका interface आएगा scroll करना है और I agree पे click करना है I agree पे click करने के बाद यह scroll करेगा और कुछी छड़ भर में आपका इस प्रकार से absence आजाएगा देख सकते हैं यहाँ पे आपका absence आ गया और username password का absence आया save करने के लिए बोल रहा है सकते हैं और play store से कुछ भी आप update भी कर सकते हैं मैं उमीद करता हूँ वीडियो को अच्छा लगा हुआ तो like subscribe कर जाएगा